नमस्कार आप देख रहे हैं निउस पी आर मैं हूँ आदेश पूरी पप्पू यादो कल गिरफतार हो गए हैं और इसको लेकर बिहार की जनता के साथ साथ नेताओं ने भी इसका काफी विरोध किया सरकार में सहयोगी रहे जीता नाम माजी, मुकेश सहनी और बीजेपी के मेलसी रजनिस कुमार ने खुल के ये बात कहीं कि पपू यादो को गिरफतार करना गलत है उनको अविलम रिहा किया जाए लेकिन सबसे बड़ी विपक्षी पाटी और बिहार की सबसे बड़े दल RJD जिसके तरफ से मिर्तुन्जे तिवारी प्रवक्ता आते हैं और वो इसका विरोध करते हैं लेकिन सबसे बड़ी बात जो कि लोगों के ये दिमाग में फिट नहीं बैठ रही है लोग प्रस्ण कर रहे हैं कि आखिर लालू फैमली के द्वारा इसका क्यों नहीं विरोध किया गया हर एक छोटी छोटी बातों पर तेस्वी ट्वीट करते हैं तेजपरताब ट्वीट करते हैं लालई यदो भी अब ट्वीट करना सुरू करती है मिसा बारती करती है रोही आचारे रोहिनी करती हैं लेकिन पॉपत यदो नहीं किसी नहीं कि स्थारी ऐसे में जो राजिंत्रिक विस्यसक्ग उनका कहना है किा प्पू यादव जो है वो अब जमाद आम जन्ता की राजिंत्रिक करने लगे हैं लोगों के सबसे बड़े मसीहा बनके उभरे हैं जब उन पर आफात आता है या बिहार में कहीं भी हम सुनते हैं कि कोई भी घटना किसी के साथ घटता है तो पपू यादव से घर पे जरूर पहुंचते हैं चायो किसी भी जिला में क्यों नहूं ऐसे में जिस तरह का कल सहानभूती मिला पपू यादव को ऐसे में राज़त को डड़ है कि कहीं पपू यादव हीरो ना बन गया इन्हें ये भी डड़ है कि चुकि आरज़ेडी जो है जिस पर हमेशा आरोप लगाती है जदियू कि ये जो है एक जाती की पार्टी है और मुक्ता इस जाती कहीं से वोट मिलता है और कुछ अल्फ संख्योकों का समी करण है इसी करण ये इतनी सीड़ जीत पाते हैं और ऐसे में इने डर लगता है कि समझाती है पपू यादव अगर वो हीरो बन जाते हैं इस दोरान समर्थन उन्हें मिल जाता है तो इसका असर राष्ट्रिय जनताजल पर जरूर पड़ेगा वही आपको हम बताएं कि इस आपदा के समय में हमेशा जदी वे प्रस नुठा रहा है कि याखिर तेजस्वी यादव है कहा हमेशा वो विधान सभा में खड़े होते हैं ट्विटर पर खड़े होते हैं लेकिन बिहार के किसी भी होस्पीटल में या किसी भी जगह वो नही चाहिए और मधद करनी चाहिए और खुद के बारे में उन्हों ने कहा कि मैं बीमार हूं डॉक्टर मना कर रहे जाने से इसलिए मैं नहीं पारा हूं जब जाओंगा तो जाओंगा लेकिन लालूयादोंने अपने विधायक बेटें इनको नहीं बेजा और इस पर ही आती है जदियों की पर्तिक्रिया की लालू यादा जो हैं अपने बेटों को फॉर्म हाउस में रखे हैं और आम जो दूसरे विधायक हैं उनकों कह रहा हैं कि इस आपदा में लोगों की बीच में जाएं यानि उन्हें अपने बेटे की फिक्र है और अपने विधायकों की फिक्र न लेकिन तुरंत ही ट्वीट को हटा लिया जाता है। च्छेट को डड़ है, जाती की पार्टी है, एक समीकरन की पार्टी है। उभिए डड़ है कि अगर पपु यादव, जिस तरह उन्हें प्रसिद्धी मिल रही है, जिस तरह उन जंता के भीच में जा रहा है। एक ही जाती के हैं वो ऐसे में कहीं वो मसीहाना बन जाए इस जाती के इसलिए अब सहम भी गई है इस पर वो जबकि हम बताएं तो बहुत सारे दलों ने दलिये राजनिती अपने विचारधारा को भी त्याग कर पपू यादों को इस कारण से सपोर्ट किया कि वो सचमुच म कोई भी संपर करता था उसे वो नहीं करते थे बलकि उसका सोचने से ज़्यादा उसकी मदद करते हैं और आपदा के समय में पपू यादों एक अलग नाम हो गया है कहीं भी विहार में आपदा आता है तो पपू यादों सब से आगे खड़े रहते हैं इस त्रासदी के प्रब्लेम आ रही है इंबूलेंस का भाड़ा क्यों इतना है सड़कों पर निकलना समसान घाट में जाना कि वहां पर कैसी व्यवस्था है लोग को दिक्कत तो नहीं पैसे तो नहीं आठे जा रहे हैं उनसे जबरदस्ती कोई नहीं आया पपू यादों लगातार लग पं फेस्बुक पे सोसल मीडिया पे डाल रहे हैं और इस गिरफतारी का विरोध कर रहे हैं और पपू यादों को जल से जल निकलने की गुजारिस्त लगा रहे हैं सरकार से और साथ मों का ये भी गुस्ता है कि सबसे बड़ा दल है बिहार का राजद हर एक मुद्दे पर आता लेकिन ऐसा कोई भी अभी संभावना देखने को नहीं मिल रहा है अज जा रहे हैं किसी होस्पिटल में नहीं बलकि सहाबदिन के बेटे वो सामा से भेट करने और उसका सबसे बड़ा कारण ये हैं कि सहाबदिन के मौत के समय में जो संख्यक वोटर हैं वो RJD के रवये से नराज चल रहे हैं और ऐसे में डेमेज कंट्रोल करना है तो एक नराजगी है कि आखिर पपू यादाओ जो बिहारियों के लिए गरीबों के लिए काम कर रही है जबकि RJD के अभी वही पॉलिटिक्स है कि गरीबों की पाटी अप मेडिया में आके बोला हुनोंने लेकिन लालू फैमिली ने क्यों नहीं बोला ये सब कोई जानने के लिए परिसान है तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंदा है तो लाइक शेयर करें हमारे चैनल न्यूस प्यार को सस्क्राइब जरूर कर लें बहुत बहु झाल